Hello friends, welcome to my channel. Friends, last video में हमने सीखा था कि हम fiverr पर account कैसे क्रिएट करते हैं। आज हम एक न्यू वीडियो में हम देखेंगे देखेंगे कि fiverr पर गिग कैसे क्रिएट करते हैं। ये मैंने fiverr का पैनल ओपन किया हुआ है, fiverr की वेबसाइट ओपन है। हम अपनी प्रोफाइल पर जाएंगे। ये देखें, ये हमारी प्रोफाइल ओपन हो गई जो हमने लास्ट वीडियो में हमने बनाई थी। <clears throat> ये पिक्चर हो गई, ये मेरा नाम हो गया, ये सब टाइटल में मेरा प्रोफेशन हो गया, और ये हमने लास्ट टाइम हम हमने बनाया था हम fiverr पर account कैसे क्रिएट करते हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम fiverr पर जो सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं उसको कहते हैं गिग, यानी हम fiverr पर गिग कैसे क्रिएट करते हैं और उसको पब्लिश करते हैं। तो ये देखें, जैसे ही मैंने अपनी प्रोफाइल ओपन की तो मेरे राइट साइड पे ये जो ये लिखा हुआ है क्रिएट आ न्यू गिग। हम इस पर क्लिक करके हम एक नई गिग बनाएंगे जो fiverr पर हम सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हैं अपने क्लाइंट को, यानी ऐसी गिग जो जिस पर हम महारत हासिल करते हैं, यानी गिग को बेसिकली स्किल कहते हैं, स्किल जो आपको आती है। हम क्रिएट आ न्यू गिग पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हमारे सामने ये fiverr का यानी उस गिग की रिक्वायरमेंट, उसके टर्म्स एंड कंडीशंस, उसमें उसकी कैटेगरीज, यानी ये सारी एफ ए क्यूज़ हमें कंप्लीट करने पड़ेंगे। ये देखें, सबसे पहले तो गिग की जो डिस्क्रिप्शन है ना, सबसे पहले तो उसमें हमने ओवरव्यू देना है कि हम बनाना क्या चाह रहे हैं, यानी हम क्या सर्विस प्रोवाइड करना चाह रहे हैं। तो उसमें सबसे पहले आता है गिग टाइटल, यानी आप अपनी गिग यानी जो भी आपकी स्किल है आप उसका टाइटल क्या रखना चाहते हैं, जिससे इम्प्रेस हो के कस्टमर आप यानी बायर आपको ऑर्डर करे, यानी उस गिग का टाइटल क्या होना चाहिए, बायर आपको किस टाइटल से आपको सर्च आउट करे। सबसे पहली रिक्वायरमेंट ये है। यानी अब मुझे नहीं समझ आ रही कि मैंने इस टाइटल क्या रखना है, मैंने कैसे वर्कआउट करना है। हमें फ़िलहाल कोई किसी चीज़ की समझ नहीं है। हम इस वीडियो में सीखेंगे हमने टाइटल कैसे रखना है, हमने कैटेगरी क्या सेलेक्ट करनी है, हमने कीवर्ड क्या सेलेक्ट करने हैं, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, एक न्यू टैब ओपन कर लेता हूँ। <coughs> न्यू टैब में भी मैं अपना fiverr ओपन कर लेता हूँ।
ये मैंने fiverr का लिंक ओपन किया, ये देखें मेरे सामने fiverr का पैनल ओपन हो गया है। अब हमने देखना है, सबसे पहले तो हमने ये देखना है कि हम सर्विस क्या प्रोवाइड करना चाह रहे हैं। जैसे मैं ईमेल सिग्नेचर की सर्विस प्रोवाइड करना चाह रहा हूँ, मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, ईमेल सिग्नेचर। आप जो सर्विस प्रोवाइड करना चाह रहे हैं आप उसके रिलेटेड सर्च आउट करेंगे। ये मैं ईमेल सिग्नेचर के रिलेटेड सर्च आउट कर रहा हूँ, मैंने इस पर क्लिक किया है। ये देखिए हमारे सामने बहुत सारे gigs ओपन हो गई हैं। मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले तो मैंने क्या करना है, मैंने टाइटल सेलेक्ट करना है कि मैं अपने गिग का टाइटल क्या रखना चाहता हूँ। मैं सबसे पहले तो ये देखें मेरे पास बहुत सारे gigs ओपन हो गई हैं। मैंने ये देखिए ये लेवल टू का सेलर है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इसको न्यू टैब में मैं ओपन कर लेता हूँ। ये भी लेवल टू का सेलर है, मैं इसको भी एक न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। ये भी लेवल टू का सेलर है, यानी मैंने <clears throat> ऐसी चार ऐसी gigs लेनी है जो लेवल टू का सेलर है और ये fiverr चॉइस होनी चाहिए। मैं उसको एक न्यू टैब में ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद हम क्या करेंगे, मैं अपने फर्स्ट जो मैंने टैब ओपन किया था ना, fiverr का जो मेन प्लेटफॉर्म है, मैं उस पर आ जाऊँगा। ये देखें ये हमारे टाइटल बने हुए हैं। ये कहता है I will make clickable H T M L email signature for Outlook और जीमेल। ये कहता है I will make modern H T M L signature. मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, मैं इनको देखकर मैं भी अपना एक टाइटल, यानी इन सबको कंबाइन करके मैं अपना एक टाइटल क्रिएट कर सकता हूँ। जैसे मैं करता हूँ I will do modern, यानी I will do modern या I will make modern clickable email signature, यानी I will make या I will design modern clickable email signature. यानी मैंने इन चारों टाइटल में से अपना एक टाइटल सेलेक्ट किया कि I will, I will या design, I will design, design modern, modern clickable email signature. I will design modern clickable email signature. ये देखिए मैंने अपना टाइटल एक <coughs> सेलेक्ट कर लिया है। अब ये टाइटल आपका कहता है परफेक्ट है।
ये आपका टाइटल कहता है परफेक्ट है, इत-, यानी जितना कहता है शॉर्ट टाइटल आपका होगा ना वो उतना ही अच्छा होगा। लेकिन मेरे पास एक, मैं थोड़ी सी और इसमें एडिशन करना चाहता हूँ। जैसे कहता है फॉर आउटलुक जीमेल, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फॉर जीमेल, मैं सिर्फ जीमेल के लिए लिख लेता हूँ। जैसे मैंने लिख दिया फॉर जीमेल, ये आ गया मेरे पास। मैंने लिखा I will design modern clickable email signature. आप I will make भी कर सकते हैं modern, I will make attractive भी कर सकते हैं, I will make यानी एलिगेंट भी कर सकते हैं। आपको जो चीज़ पसंद आएगा आपने वही टाइटल रख लेना है। उसके बाद आपने उसकी कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, यानी ये कैटेगरी आ जाती है मेरी ग्राफिक एंड डिज़ाइनिंग में, क्योंकि मैं एक attractive email signature, modern email signature design तैयार कर रहा हूँ। उसकी सब कैटेगरी क्या होगी, आपने सब कैटेगरी भी सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे मैं कोई भी सब कैटेगरी इसकी क्या रखना चाह रहा हूँ, poster design, book design, album design, story design. यह उसने पूछा है कि आप इसकी कैटेगरी <coughs> क्या रखना चाह रहे हैं। आप इसकी कैटेगरी अपने मुताबिक, क्योंकि ये कैटेगरी सेलेक्ट करना इसलिए ज़रूरी होता है कि जब कोई बायर आता है ना, बायर जब fiverr पे आता है वो वो कस्टमर से कोई चीज़ यानी कस्टमर से अपनी सर्विस चाहता है कि मुझे ये काम चाहिए, तो जब वो अपनी पोस्ट को यानी अपनी जो भी उसकी पोस्ट होगी उसको रिक्वेस्ट करेगा ना, यानी अपनी रिक्वेस्ट को पोस्ट करेगा ना, तो हमें उस पोस्ट के नीचे वो बताएगा कि ये किस चीज़ के रिलेटेड है, यानी किस यानी फर्म के रिलेटेड है या किस फील्ड के रिलेटेड है, तो वो लिखेगा। तो हमें उसके रिलेटेड ही हमें उसकी रिक्वेस्ट आएंगी। जैसे ये लिखा हुआ है ईमेल डिज़ाइन, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद अब मेरी कैटेगरी भी आ गई और मेरी सब कैटेगरी भी ओपन हो गई है। उसके बाद कहता है कि गिग का मेटा डेटा क्या है, यानी data about data. Meta data basically होता है कि आपकी जो गिग है ना उसका डेटा और उसका <coughs> सब डाटा क्या होगा। अब ये कह रहा था select email type you design, आप किस किस्म का ईमेल डिज़ाइन तैयार करते हैं। मैं कहता हूँ मार्केटिंग और न्यूज़ लेटर, ऐसा मैं डिज़ाइन तैयार करता हूँ। वो कहता है प्लेटफॉर्म टूल आपका क्या है, यानी आप कौन सा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हैं इसको गिग इसको काम कर इस पर काम करने के लिए। यानी मैं लिख देता हूँ अडोब एक्स, मैं ये भी यूज़ करता हूँ। इसके अलावा आप यानी कोई से तीन सेलेक्ट कर लें, फ़ोटोशॉप यूज़ करता हूँ।
मैं हबस्पॉट भी यूज़ करता हूँ, यानी ये चीज़ें यूज़ करता हूँ अपने डाटा को गेट करने के लिए। ये देखें, आपने सिर्फ तीन फील्ड को सिलेक्ट करना है अपने डाटा को फैच करने के लिए। अब ये आ गया कहता है पॉजिटिव कीवर्ड, यानी आपकी जो भी गिग है ना उसके रिलेटेड आप पॉजिटिव कीवर्ड जो भी देंगे, यानी जब कोई बायर fiverr account पर लॉगिन करता है ना तो वो अपनी रिक्वेस्ट को पोस्ट करने के लिए सबसे पहले तो कीवर्ड लिखता है। जैसे मैंने यहाँ पे कीवर्ड लिखा था ईमेल सिग्नेचर, मैंने ये ईमेल सिग्नेचर लिखा था, मैंने इस पर इंटर किया, इस कीवर्ड के रिलेटेड जितने भी gigs थी ना वो सारे पैनल ओपन हो गए हैं। यानी जो जो लोग जिन जिन्होंने इस कीवर्ड को इस्तेमाल किया ना उसके इस कीवर्ड के रिलेटेड उसकी gigs ओपन हो गई हैं। अब हम देखेंगे कि हमने जो पैनल ओपन किए हुए हैं चारों, अब हम देखेंगे कि उन्होंने कौन कौन सा कीवर्ड इस्तेमाल किया है जिसकी वजह से वो <coughs> फर्स्ट पेज पे रैंक कर रहे हैं। मैं क्या करता हूँ, मैंने ये मैंने पहला टैब ओपन किया, अब मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ, नीचे आता हूँ तो मुझे नीचे क्या मिलेगा, मुझे नीचे मिलेगा कि ये जो gigs है ये किन कीवर्ड पर रैंक कर रही है। ये देखें आगे रिलेटेड कीवर्ड, यानी ये गिग जो लेवल टू की सेलर है ये इस इन कीवर्ड पर इसकी ये गिग रैंक कर रही है। तो हम क्या करेंगे, इसको हम उठा लेंगे, यानी क्लिकेबल क्लिकेबल सिग्नेचर। सबसे पहले तो हम लिखेंगे ईमेल सिग्नेचर। जो मेन जो मेन टैग है ना वो ये है ईमेल सिग्नेचर। <coughs> फिर आ गया H T M L email signature, दूसरा है H T M L email signature. आपने कोई से पांच कीवर्ड आपने मैक्सिमम सेलेक्ट करने हैं, पांच से ज़्यादा नहीं आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आ गया जीमेल सिग्नेचर, जीमेल सिग्नेचर हो गया, ये आ गया हमारा जीमेल सिग्नेचर। के बाद आ गया जी ईमेल के बाद आ गया clickable signature, clickable signature. ये हमारे चार हो गए। एक हम नेक्स्ट क्लिक से उठा लेते हैं। मैंने एक दूसरा टैब ओपन किया है, ये भी लेवल टू का सेलर है, मैंने ये टैब ओपन किया है।
मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ। स्क्रॉल डाउन करने के बाद मैं नीचे आता हूँ, मुझे लगता है इसने ये दिए, ये इसने दिया हुआ है Apple, Outlook, Gmail, email, H T M L signature, यानी इसने ये कीवर्ड लिखे हुए हैं, ये हमने ऑलरेडी सेलेक्ट कर लिए हुए हैं। अब मैं थर्ड टैब ओपन करता हूँ। थर्ड टैब जैसे मैंने ओपन किया, ये देखें इसने लिखा हुआ है H T M L email signature, email signature, H T M L signature. अब ये हमारे पास एक नया आ गया H T M L signature. मैं फोर्थ टैब भी ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पर भी देख लेता हूँ, शायद यहाँ पे कोई मिल जाए हमें पाँचवा। यहाँ पे लिखा हुआ corporate email signature, H T M L signature, यानी मुझे मिला है, मुझे मिला है H T M L signature, H T M L signature, signature. ठीक हो गया, हमने पांच कीवर्ड सेलेक्ट कर लिए। अब मैं क्या करता हूँ, मैंने टाइटल भी सिलेक्ट कर लिया, I will design modern clickable email signature for Gmail. इसके बाद मैंने कैटेगरी भी सिलेक्ट कर ली, सब कैटेगरी भी सिलेक्ट कर ली है, मैंने मेटा डेटा भी सिलेक्ट कर लिया है कि मैंने डेटा कहाँ से उठाया है और कौन कौन सा कि मैं प्लेटफॉर्म में इस्तेमाल कर रहा हूँ इसको काम करने के लिए। अब मैं क्या करूँगा, सेव एंड कंटिन्यू पे क्या करूँगा, क्लिक करूँगा। जैसे मैंने सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक किया तो दे देखें मेरा ओवरव्यू हमारा कंप्लीट हो गया है। अब नेक्स्ट हम प्राइसिंग की बात करेंगे। तो अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो बाकी हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए करें, और हम मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम अपनी प्राइसिंग के बारे में बात करेंगे। तब तक अब हम आप अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।